हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी रोज़ रोज़ वही पुरानी वाली भिंडी खाकर बोर हो गए ना, तो एक बार इस तरीके से मसालेदार bharwa bhindi ज़रूर से बना करके देखिएगा। इतनी टेस्टी, इतनी मज़ेदार ये लगती है ना। अगर आपने इसको एक बार बना लिया तो हर बार भिंडी इसी तरीके से बनाएंगे। खाने में बहुत टेस्टी और बनाने में बहुत आसान है। तो चलिए बिना देर करे फटाफट से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैंने ले ली है 300 ग्राम भिंडी ली है, फ्रेश वाली भिंडी ली है। अच्छे से धो करके इसको सुखा लिया था। आप चाहे तो धूप में सुखाइए, टॉवेल पर सुखाइए, पंखे में सुखाइए। अभी देखिए bharwa bhindi बनाने के लिए हमें छोटी वाली भिंडी की ज़रूरत होती है, तो इतनी वाली छोटी भिंडी है तो इसको बीच में से बस एक कट अकेला लगा लेना है और इस तरीके से दोनों साइड से जुड़ी है ये और बीच में यहाँ पर कट लगा लिया है। और अगर आपके पास यहाँ पर बड़ी वाली भिंडी है तो हमें क्या करना है, इस तरह से ऊपर से काट लेंगे, नीचे से काट कर बीच में से दो टुकड़े कर लेंगे और सेम बीच में से हमें इसमें कट लगा देना है। तो आप आपके हिसाब से देख लीजिए, अगर बड़ी भिंडी है तो दो कर लेंगे उसमें से और अगर छोटी है तो एक ही रहने देंगे। सारी भिंडियों को इसी तरीके से कट करके पंखे में सूखने के लिए रख देते हैं। अब यहाँ पर हम मसाला बना लेते हैं एक, क्योंकि हमें इसकी फिलिंग बनानी है। तो यहाँ पर मैंने पैन में दो चम्मच डाल दिया है खड़ा धनिया, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच ज़ीरा। फ्लेम को यहाँ पर हमें रखना है लो और उसके बाद यहाँ पर मैंने डाल दिया है आधा कटोरी मूंगफली दाने, पीनट्स डाले हैं। अभी आपको इसको लो फ्लेम पर अच्छे से भूनना है जब तक कि बढ़िया से खुशबू ना आने लग जाए। आपको ध्यान यहाँ रखना है कि फ्लेम हाई नहीं रखना है, इससे मसाला बहुत ही ज़्यादा वाला टेस्टी बनता है। यहाँ देखिए अच्छे से मसाला भुन गया है, कलर चेंज हो गया है। ठंडा करके इसको पीसना है। अभी यहाँ पर देखिए सेम पैन में मैंने उसको निकाल लिया है और यहाँ पर डाल दिया है आधा कटोरी बेसन, लगभग दो से तीन चम्मच बेसन लिया है। इसको भी लो टू मीडियम फ्लेम पर तीन चार मिनट तक भूनेंगे जब तक कि बहुत अच्छे सी खुशबू ना आने लग जाए। यहाँ पर बेसन भी अच्छे से भून गया है। मिक्सर जार में दोनों चीज़ों को डाल लेना है यहाँ पर और उसके बाद यहाँ पर डालेंगे थोड़े से मसाले। कलर के लिए हल्दी डाल देंगे, चटपटे टेस्ट के लिए थोड़ा सा गरम मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च डाल दिए और हमने खड़ा धनिया डाला इसलिए आधा चम्मच पिसा धनिया और एक चम्मच अमचूर पाउडर खट्टे टेस्ट के लिए। साथ ही में नमक डाल देंगे और थोड़ा सा काला नमक डाल देंगे। मसाले कम ज़्यादा आप आपके टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं। और एक और बात, आपको यहाँ पर खड़ी मेथी डालना है तो आप उसको मसालों के साथ भून सकते हैं, बट यहाँ पर मैंने कसूरी मेथी डाल दी है, तो ये आपका चॉइस है कि आप क्या डालना चाहते हैं। अच्छे से इसको पीस लेना है। अब यहाँ पर एक प्लेट में मैंने इसको निकाल लिया है। तो अगर हम इसको सूखा भरेंगे भिंडियों में तो ये बिखर जाएगा, इसके लिए हम मैंने यहाँ पर डाला है दो से तीन चम्मच अचार का मसाला और ऑयल। आप चाहे तो नॉर्मल ऑयल या, या नॉर्मल वाला जो सरसों का तेल होता है वो भी डाल सकते हैं, बट अचार वाला मसाला डालते हैं तो उससे अचारी फ्लेवर आ जाता है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी मैंने यहाँ पर भिंडी ले ली है और ये देखिए इस तरीके से पहले भिंडी को थोड़ा सा फैला लेना है और उसमें अच्छे से फिलिंग भर देना है। आप चाहे तो अमचूर की जगह नींबू के जूस का भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर ज़्यादा आपको फिलिंग रूखी रूखी लग रही है तो आप थोड़ा सा ऑयल और अच्छे से लगा दीजिए इसमें, ताकि जब हम इसमें फिलिंग भरें और जब हम इसको तलें तो ये बिखरे ना।
इसी तरीके से हमें अच्छे से इसको भर लेना है। आपको ध्यान रखना है कि आराम से इसको पकड़िएगा, नहीं ये पीछे से टूट जाएगी तो दोनों टुकड़े अलग हो सकते हैं। इस तरीके से अच्छे से दबा दबा कर हमें फिलिंग भर लेना है। एक्स्ट्रा फिलिंग को हटा देंगे और आपको इसको अच्छे से भर लेना है ताकि फ्लेवर सारे जो मसाले हैं अच्छे से भिंडी में आ जाए और जब हम इसको खाएं तो सारी भिंडी एकदम फ्लेवरफुल लगे। सारी भिंडियों को इस तरीके से अच्छे से मसाला भर करके मैंने रेडी कर लिया है। अब हम इसको बहुत कम ऑयल में बनाने वाले हैं, तो यहाँ पर मैं एक से दो चम्मच ऑयल गरम करूँगी पैन में। आप कोशिश कीजिएगा कि इस तरह का पैन या तवा लें जिससे कि ज़्यादा भिंडियाँ इसमें सिक सकें, बट आप चाहें तो कढ़ाई में भी इसको तल सकते हैं। अच्छे से ऑयल गर्म हो जाएगा तो यहाँ पर एक एक करके हमें सारी भिंडियाँ रख देनी है। अच्छा, अब इसको तलने में भी बहुत ज़्यादा ध्यान देना होता है। सबसे पहले अभी हम इसको दो मिनट के लिए ढक देंगे, क्योंकि ताकि जिसमें जो मसाला हमने भरा है वो एक बार अच्छे से सेट हो जाएगा ना, तो जब आप इनको पलटेंगे तो बिल्कुल भी बिखरेगी नहीं। पहले तो आप इसको डाल करके दो मिनट के लिए ढक कर रख दीजिएगा, उसके बाद फिर आपको इसको पलटना है। यहाँ पर फ्लेम को आपको लो रखना है। आप कोशिश कीजिएगा एकदम लो फ्लेम पर इसको सेकें और बहुत फटाफट से ये भुन जाएगी, बहुत आराम से चारों तरफ से ये सिक जाती है। एक बार पलट देंगे, ढक देंगे और बस इसी तरीके से पाँच छः मिनट तक आपको करना है और धीरे धीरे पलटते रहिएगा, देखते रहिए और थोड़ी ही देर में ये एकदम सॉफ्ट हो जाती है, बहुत टेस्टी ये बनकर तैयार हो जाती है। ये देखिए यहाँ पर हमारी भिंडियाँ अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं, बहुत थोड़ी सी भी दिखने लग गई है, अच्छे से पक गई है, कलर भी इसका सब चेंज हो गया है। और अभी हम इसको अच्छे से पलट देंगे। यहाँ पर फ्लेम को एकदम लो रखा है, आप चेक कर लीजिए भिंडी सॉफ्ट हो गई है। तो यहाँ पर जो हमारा फिलिंग का मसाला बच गया था ना, थोड़ा सा आप कोशिश कीजिए कि मसाला बचा लें, क्योंकि ताकि भिंडियों में अंदर तो मसाला है ही, ऊपर से भी आप इसमें मसाला डाल देंगे तो बढ़िया वाली कोटिंग आ जाती है, तो ये ऊपर से भी चटपटी मज़ेदार लगती है। अच्छे से मिक्स करेंगे एक मिनट तक, फिर से इसको ढक करके पका लेंगे। और लीजिए हमारी टेस्टी वाली भिंडी बनकर तैयार है। एक बार इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।